नमो नमः, मैं ममता ठाकुर एक बार फिर से हाजिर हूँ एक नई वीडियो के साथ और आज हम पढ़ने वाले हैं कक्षा सात की Sanskrit की पाठ्यपुस्तक मंथन भाग दो का पाठ ग्यारह, कह विश्वसनीय, इसका क भाग है ये। कह का अर्थ होता है कौन और विश्वसनीय अर्थात भरोसा करने योग्य। तो भरोसा करने योग्य कौन है, इसके बारे में आज हम इस पाठ में पढ़ेंगे। उज्जयिन्याम एकः निर्धनः ब्राह्मणः आसीत्। उज्जयिनी में एक गरीब ब्राह्मण था। तस्य परिवारे स पत्नी ही पुत्राः च आसन्। उसके परिवार में वह, उसकी पत्नी और पुत्र थे। एकदा तस्य पत्नी क्रोधे अकथयत्, पुत्राः बुभुक्षिताः। एक बार उसकी पत्नी ने गुस्से में उनसे कहा, पुत्र भूखे हैं, गच्छ भोजनम आनय, जाओ और भोजन लेकर आओ। स ग्रामात् बहि गत्वा वने प्राविशत्, परम किंचिदपि न आलभत। वह गाँव से बाहर गया और वन में उसने प्रवेश किया, अर्थात वन में गया, गाँव से बाहर निकलकर वो वन में गया, परंतु उसे कुछ भी, किंचिदपि मतलब कुछ भी, न अलभत, कुछ भी प्राप्त नहीं हुआ, कुछ भी नहीं मिला उसे। पिपासितः इतस्ततः भ्रमन् एकम कूपम अपश्यत्। पिपासितः अर्थात प्यासा, इतस्ततः इधर उधर, इतः मतलब यहाँ और ततः मतलब वहां, तो इतस्ततः मतलब यहाँ वहां, भ्रमण घूमते हुए एक कुआँ देखा, अर्थात प्यासा होने पर या प्यास से व्याकुल होने पर इधर उधर घूमते हुए उसने एक कुएँ को देखा। तस्मिन् कूपे तेन पतन व्याघ्रम सर्पम वानरम मनुष्यम च दृष्टः। उस कुएँ में उसने गिरे हुए एक बाघ को, सांप को, बंदर और मनुष्य को देखा, अर्थात उस कुएँ में एक बाघ, एक सांप, एक बंदर और एक मनुष्य गिरे हुए थे। तम दृष्ट्वा व्याघ्रः प्रार्थितम, हे देव माम बहिः कर्षयेत। उसे देखकर बाघ ने उससे प्रार्थना की कि हे देव मुझे बाहर खींचो। ब्राह्मणो अवदत्, ब्राह्मण कहने लगा, त्वं बहिः आगत्य माम भक्षिष्यसि, तुम बाहर आकर माम मुझे भक्षिष्यसि मुझे खा जाओगे। स उत्तरत, उसने उत्तर दिया, वचनम ददामि, वचन देता हूँ, तव हानि ही न करिष्यामि, तुम्हारी हानि नहीं करूंगा, अर्थात तुम्हें नहीं खाऊंगा। ब्राह्मणः तम विश्वस्य कूपात निष्कासितः, ब्राह्मण ने उस पर विश्वास करके उसे कुएँ से बाहर निकाल दिया।
व्याघ्रः अकथयत्, देव अहम पर्वतस्य गुहायां वसामि। अब वो बाघ उससे बोला कि देव, मैं पर्वत की गुफा में रहता हूँ, तत्र आगच्छ, वहाँ आओ, अहम प्रत्युपकारम कर्तुम इच्छामि, मैं आपके उपकार का बदला देना चाहता हूँ, अर्थात आपके उपकार के बदले में मैं आपको कुछ देना चाहता हूँ। ब्राह्मणः आगच्छामि इत्यवदत्, ब्राह्मण आता हूँ ऐसा बोला, ऐसा ब्राह्मण ने उससे कहा। पश्चात वानरः अपि प्रार्थयत, इसके बाद वानर ने भी प्रार्थना की। वानर कहते हैं बंदर को, तो इसके बाद बंदर ने भी ब्राह्मण से प्रार्थना की। तो बहिरागत्य स दूर स्थितं वृक्षं दर्शयित्वा अवदत्, यत्किंचित् अपि कार्यं भवेत् तत्र आगच्छ। तो बाहर आकर, बहिरागत्य अर्थात बहि बाहर आगत्य आकर वह दूर स्थित एक वृक्ष को दिखाकर बोला, जो कुछ भी कार्य हो तत्र आगच्छ, अर्थात वहां आ जाना, आपको जो कोई भी कार्य हो वहां आ जाना। एवं उक्त्वा स कूर्दित्वा गतः, ऐसा कहकर वह कूद कर वहां से चला गया। सर्पः अपि तं प्रार्थयत परंतु ब्राह्मणः भीतः आसीत्। सांप ने भी उससे प्रार्थना की परंतु ब्राह्मण डरा हुआ था। भीतः होता है डरा हुआ। सर्पः अकथयत, सांप बोला, महाराज विना कारणम सर्पः न दशति। सांप कहने लगा, महाराज बिना कारण से सांप नहीं डसता। अतः निश्चिंतम भूत्वा माम निष्कासयतु, इसलिए आप निश्चिंत होकर मुझे बाहर निकालिए। ब्राह्मणः तथैव करोत्, ब्राह्मण ने वैसा ही किया। तम प्रणम्य सर्पः अवदत्, उसे प्रणाम करके सांप बोला, विपत्कालम माम स्मरेत अहम अपि ऊरिणम भवितुम इच्छामि इत्युक्त्वा गतः। विपत्कालम अर्थात विपत्ति के समय में मुझे याद करना, मैं भी ऊरिण होना चाहता हूँ। उऋण कहते हैं ऋण से मुक्त होना, अर्थात आपका जो मुझ पर ये एहसान है मैं भी इससे मुक्त होना चाहता हूँ। जिस प्रकार से आपने मेरी जान बचाकर मुझ पर एहसान किया, उसी तरह से मैं भी आपका, आप पर कोई ना कोई उपकार करना चाहता हूँ जिससे मैं आपके ऋण से मुक्त हो सकूं। इत्युक्त्वा गतः, ऐसा कहकर वो चला गया। अधुना स नरः अपि ब्राह्मणं न्यवेदयत्। अब वो मनुष्य, अब वहां पर मनुष्य ही एक रह गया था, तो वो भी ब्राह्मण से कहने लगा, हे ब्राह्मण देवता, माम अपि कर्षतु, मुझे भी बाहर खींच लो। अहम तु तव बंधुरिवस्मि, मैं तो आपके बंधु के समान हूँ, अर्थात भाई के समान हूँ। दयालु ब्राह्मण तस्यापि सहायताम अकरोत्, दयालु ब्राह्मण ने उसकी भी सहायता की। स नरः स्वर्णकारः आसीत्, वह मनुष्य स्वर्णकार था, अर्थात सुनार था। स अपि ब्राह्मणम अकथयत्, उसने भी ब्राह्मण से कहा, यदैव मम सहायताम इच्छेत आगच्छ, यदैव मतलब जब भी मेरी सहायता की इच्छा हो, आगच्छ अर्थात आ जाओ, आ जाना। नत्वा स अपि अगच्छत, तो इस प्रकार से उसके, उसको नमस्कार करके वो भी चला गया। पश्चात ब्राह्मण अचिंतयत, इसके बाद ब्राह्मण सोचने लगा, न जाने मया उचितम कृतम न वा, कि मालूम नहीं मैंने उचित किया या नहीं। केचित फलानि एकत्रीकृत्य सगृहं प्रत्यागच्छत, कुछ फल एकत्रित करके वह घर की ओर प्रत्यागच्छत अर्थात लौट गया। इसके साथ ही वीडियो समाप्त होती है। वीडियो को अंत तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।